वो आदमी बोला कल रात भगवान मेरे सपने में प्रकट हुए और बोले इस पेड़ के नीचे एक साधू मिलेंगे और उनके पास एक बड़ा सा हीरा होगा साधू बोले अच्छा वो हीरा तब वो साधू के पास गया आपके अंदर पक्का कुछ ऐसा है जो इससे कहीं ज़ादा कीमती है वो क्या है क्या आप हमें दो टिप्स दे सकते हैं जिन से आपको लगता है कि हम अपने शिखर पर जीकर दूसरों के लिए मिसाल बन सकते हैं देखे जब हम शिखर शब्द कहते हैं, तो लगता है आप पहाड़ पर चड़ना चाहते हैं, यानि कि आप कुछ ऐसा करना चाहते हैं जो दूसरे नहीं कर सकते, ऐसा ज़रूरी नहीं है क्योंकि शिखर उसमें नहीं है जो आप बाहर कर रहे हैं, शिखर इसमें है कि आप इस तो असल में आप क्या खोज रहे हैं, आप इसको बस एक जीव के रूप में देखे, फिलाल आप इतनी तरह के सामाजिक तत्व बन चुके हैं, कि आप उसी में खोज चुके हैं, लेकिन सच यह है कि आप एक जीव हैं, जादा तर लोगों को अपने एक जीवन होने का हैसास त हमसे कुछ ऐसी चीज़े हो जाती हैं, जो दूसरों के जीवन पर असर डालती हैं, यह बहुत अच्छी बात है, लेकिन यह जीवन तभी है, जब यह जीवन जितना हो सके अपने सबसे बढ़िया तरीके से काम करें, तभी बाकी सब कुछ होगा, जितना हो सके सबसे बढ़ आप इसे लेकर नहीं जाने वाले हैं ना? अपने खुद के मकान आप साथ लेकर नहीं जा सकते या आप जानते हैं तो जाहिर है कि अब केवल एक ही चीज बचती है, वो है आपके अनुभाव की गहराई हैं कि ने? आपका अनुभव कितना गहरा है अपने जीवन को गहरा बनाने के लिए कोई बोलता है अगर आप पढ़े लिखे हैं तो ऐसा कर सकते हैं तो हर कोई उनिवर्सिटी क्या मैंने गया किसी ने बोला अगर आपके पास पैसे हैं तब आप ऐसा कर सकते हैं सब के सब उसके पीछे भागे, किसी ने का अगर आपकी शादी हो जाए तब ऐसा होगा, सब ने शादी कर ली, किसी ने का अगर आपके बच्चे हो तब ऐसा हो जाएगा, सब ने वो भी किया, किसी ने का ऐसे काम नहीं चलेगा, आपको दुनिया में ताकतवर बनना होगा, तो लोग उसके पीछे भागे, असल में जो चीज आपके अंदर होनी चाहिए, आप उसे बाहर से करवाने की कोशिश कर रहे हैं। जो चीज असल में आपके अंदर होनी चाहिए, आप उसे बाहर से करवाने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, ऐसा हो सकता है, कभी कबार इसे बाहर से प्रेरित किया जा सकता है, लेकिन इसको आपके अंदर से होना चाहिए, इनसान का हर अनुभव आपके अंदर से आता है, ऐसा है की नहीं? आपकी खुशी और दुख, दर्द और सुख और जितनी भी चीज़ें, यातना और पर्मानंद ये केवल आपके अंदर से ही घटित हो सकते हैं, सवाल बस ये है, कि आपकी खुशी, आपकी शान्ती, आपका प्रेम, आपका पर्मानंद, क्या इसे धक्के की जरूरत पड़ती है या ये खुद से स्टार्ट होता है? मैं टेक्नॉलोजी को अप्ग्रेड करने की बात कर रहा हूँ, एक जमाना था, 1950 में या, 1950 की बात है, अगर आपने कार खरीदी, तो आपको सुबह दो लोगों की जरूरत पड़ती थी, क्योंकि वो धक्के से स्टार्ट होती थी, अगर आपने 60 के शुरुवाती दशक में कार खरीदी होती, तो वो क्रैंक स्टार्ट थी, आपको एक आदमी की जरूरत होती थी, आज हमारी सारी कारें सेल्फ स्टार्ट हैं, राइट? टेक्नॉलोजी अप्ग्रेड हो रही है, जो चीज़ें आपके जीने के लिए सबसे ज़ादा ज़रूरी हैं, आपके अनुभाव की गहराई, आपके यहां होने की खुशी, इन सबको अभी धक्के की जरूरत पड़ती है, अगर आपको खुश होना है, तो हमें इस दुनिया में कितने लोगों को ठीक करना पड़ जाएगा? अगर आपको शांत रहना हो, तो हमें पूरी दुनिया को ठीक करना पड़ जाएगा, तो अपने आपको यह खास तरह से महसूस करवाने के लिए, आप अंगिनत शर्तें सामने रख देते हैं और माना खुशाली की तलाश में हमने दुनिया ही उलट-पुलट कर रख डाली है हमने दर्ती को फाल कर दो टुकड़े कर दिया है पर फिर भी हम सबसे खुश पीड़ी नहीं है हाँ हम अब तक की ऐसी पीड़ी जरूर हैं जो सबसे जादा आराम में है इससे पहले कभी भी किसी पीड़ी के लोगों ने इस तरह कि सुख सुविधाओं का अनन नहीं लिया है जैसा आप और मैं इस समय ले रहे हैं ऐसा है की नहीं? ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है लेकिन क्या हम कह सकते हैं कि इन सारी सुख सुविधाओं के साथ हम सबसे जादा खुशनुमा पीड़ी हैं? नहीं, ये सच नहीं है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हम और जादा दुखी हैं लेकिन निश्चित ही हैं, हम सबसे ज़्यादा खुश्णुमा नहीं हैं, क्या हम शांति पूर्ण हैं? नहीं, क्या हम प्रेम पूर्ण हैं? नहीं, तो हमारे जीवन का अनुभा अभी वैसा ही है, जैसा गुफा में रहने वाले लोगों को था, वही चिंता है, उस आदमी को खाना कहां से मिलेगा? आपकी चिंता है मेरा अगला मकान खहां होगा? लगातार, आपको लगता है ये अलग है, ये अलग नहीं है, ये बुनियादी बात है, है की नहीं? हलो? अपना जीवन चलाने की प्रक्रिया को और्गनाइज करने के पीछे सोच ये है, कि अब हमें इ अधी तक जाना पड़ता था, सर पर एक बरतन रखकर, तो क्यूं आज हमने ये सारी सुख सविताय बनाई हैं? ताकि हमें अपनी सारी रोजमर्रा की जरूरतों के लिए परेशान ना होना पड़े, हर चीज विवस्तित है, अब हमने सोचा था कि अगर ये सब विवस्तित ह हो गया, तो हम सब यहां आनंदित होकर बैठेंगे, खेर ये हुआ नहीं, ऐसा इसले नहीं हुआ क्योंकि इसको हमने अपने हाथ में नहीं लिया है, तो मानव जीवन के शिखर का मतलब माउंट एवरेस पर चड़ जाना नहीं है, मैं एवरेस पर जा चुका हूँ, पता है नहीं, आपको नहीं पता था शिखर तक? हाँ, बिल्कुल शिखर तक कोई वहाँ उपर तक गया और हाथ में मेरी फोटो लेकर अपनी फोटो खीच ली, तो मैं मानता हूँ, मैं वहाँ गया हूँ ये ज़्यादा सुरक्षत है ज़्यादा समझदारी भराभी है क्योंकि ये बंदा जो वहाँ उपर गया और अपने हाथ में मेरी फोटो लेकर अपनी फोटो खीच वाई थी, नीचे आया और बोला सद्गुरू, हम बारा लोगों ने चड़ना शुरू किया था उसमें से केवल हम दो ही शिखर तक पहुँच पाए और मैंने वहाँ फोटो खीची और नीचे आ गया हम वहाँ लगभग बस 40 सेकिंड के लिए थे बिल्कुल शिखर के उपर क्योंकि हवाएं तेज हो रही थी और हमें नीचे आना ही पड़ा बस 40 सेकिंड तक मैंने चारू हूँ और देखा मैं एक चीज भी नहीं देख पाया और मैं नीचे आ गया, आप मैं सोचता हूँ मैंने ये किया ही क्यों क्योंकि आप कश्ट के शिखर को जानना चाते थे ये कोई मामूली शारीरिक चुनाओती नहीं थी, एवरेस पर चड़ना कोई मामूली शारीरिक चुनाओती नहीं है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको इसे नहीं चड़ना चाहिए, मैं बस इतना कह रहा हूँ कि शिखर केवल आपके अंदर ही घटित हो सकता है, ये आपके बाहर घटित नहीं होगा. तो जब शिखर और घाटी और तलहटी आपके भीतर ही घटित हो सकते हैं, तो लोग महल में बैटकर भी ऐसे उदास हो सकते हैं. जैसे वो अपने जीवन के गर्त में हो, है न? तो उसी तरह ये भी संबभव है कि आप किसी गली में बैटकर शिखर पर हों. मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनो. एक साधू थे, साधू यानि एक भिक्षू. भारत में हमारे यहां फुल टाइम आध्यात्मिक लोग होते हैं, ठीक है? मुझे लगता है दुनिया में कहीं नहीं होते हैं, या बहुत कम होते हैं, पर यहां हमारे यां बहुत हैं. तो ये साधू शाम को रात भर के लिए एक छोटे से कस्बे के बाहर एक पेड के नीचे ठहरे हुए थे. और एक आदमी आया, उसने साधू को देखा और बला, वो हीरा कहा है? वो हीरा कहा है? मुझे वो हीरा दे दिजे. साधू ने उसकी ओड़ देखा और बोले, कौन सा हीरा? तो आदमी बोला कल रात भगवान मेरे सपने में प्रकट हुए और बोले इस पेड़ के नीचे एक साधू होंगे और उनके पास एक बड़ा सा हीरा है अगर तुम उनसे मांगोगे वो दे देंगे साधू बोले अच्छा वो हीरा और उन्होंने जोले में अपना हाट डाला और इंसान की खोपली के बराबर का एक हीरा बाहर निकाला इतना बड़ा और उसको दे दिया इस आदमी ने इसे लिया कपलों में छुपाया और घर की और भागा घर जाते समय वो इससे जूज रहा था किसको बताओं किसको ना बताओं क्या होगा अगर किसी को पता चल गया तो वो उसे मां डालेंगे और हीरा ले लेंगे घर पहुंचते पहुंचते वो वाँ कई घबरा चुका था वो घर पहुंचा उसने अपनी पत्नी को देखा हे भगवान इससे तो एक बात नहीं चिपती इसको नहीं बता सकता तो वो सीधा बिस्तर पर गया उससे तक्ये के नीचे रखा और उसी पर सो गया तो उसके पत्नी आई और बोली तुम यहाँ ऐसे कैसे पड़े हो आउ खाना खाए उसने का नहीं नहीं मुझे भूख नहीं है क्योंकि वो उस हीरे को एक पल के लिए बे नहीं चोड़ना चाता था पत्नी को लगा इसकी तब्ये ठीक नहीं है और वो चली गई और वो पूरी रात नहीं सो सका है एक चीज तो यह कि उसे चिंता थी कि इस हीरे के साथ क्या किया जाए दूसरी बात यह कि तके के नीचे इतना बड़ा पत्थर रखकर आप सो नहीं सकते वो पूरी रात संघर्ष करता रहा क्या करूं क्या करूं क्या करूं सुबह चार बेह तक वो पूरी तरह बौखला चुका था तब वो साधू के पास गया उसने कहा कल में आया था और आपसे ये हीरा मांगा था मेरा परिचह जाने बिना ही आपने मुझे इतना बड़ा हीरा यूँ ही दे दिया ये दुनिया के सबसे कीमती चीज है आपने बस ऐसे ही दे दिया अगर आप ऐसा हीरा दे देते हैं तो पक्का आपके अंदर कुछ ऐसा जरूर होगा जो इससे कहीं ज़ादा कीमती होगा वो क्या है तब साधू ने का अच्छा तो तुम्हें होश आ गया फेको उस फालतू पत्थर को राकर यहां बैठो आओ देखते हैं ऐसा करने का समय आ गया है